जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu GK Centre पर। मैं राकेश कुमार राय उर्फ चुन्ना आपके लिए लेकर आया हूँ SSC MTS ENGLISH PRACTICE SET, जो प्रीवियस ईयर पेपर है। आप देख सकते हैं ये आपका प्रथम पाली का है। एसएससी मल्टीटास्किंग स्टाफ परीक्षा 7/10/2021 का प्रथम पाली का क्वेश्चन पेपर है। ये जनरल इंग्लिश है, ठीक है। तो चलिए सवाल को देखते हैं। पहला सवाल क्या है उसको देख सकते हैं कि the given sentence contains a grammatical error. ये जो सेंटेंस दिया है इसमें कुछ ग्रामेटिकल एरर है, ठीक है। तो इस ग्रामेटिकल एरर को आपको ढूंढना है, ठीक है। तो आइडेंटिफाई मतलब ढूंढना या पहचान करना है the segment that contains the error, वैसे भाग को जिसमें एरर है। तो चलिए अब देख सकते हैं, Somnath is going to school by the school bus every day. देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, सोमनाथ रोज जो स्कूल जा रहा है, ठीक है ना, वो स्कूल बस से जाता है। तो ध्यान दीजिए इसमें जो मिस्टेक है वो कैसे है। याद रखिए कि मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन के साथ कोई भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं होना चाहिए, ठीक है। मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन के साथ आर्टिकल का प्रयोग नहीं होना चाहिए। इसमें आर्टिकल का प्रयोग किया गया जो गलत है, ठीक है। डायरेक्ट होता है by bus, by car, by plane, ठीक है। तो प्रश्न में बाय the school bus के बदले बाय स्कूल बस होता है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि select the most appropriate synonym of the given word. Evident, evident का सिनोनिम बताना है आपको, सिनोनिम, ठीक है, यानी इसका पर्यायवाची शब्द। देखिए एविडेंट का मतलब होता है स्पष्ट, ठीक है। तो इसमें कौन सा वर्ड है जो स्पष्ट का इंग्लिश वर्ड है, तो क्लियर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्लियर, ठीक है, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर, ठीक है, सी द राइट आंसर। याद रखिए इसका एपेरेंट भी होता है और ऑब्वियस भी होता है। और इसमें एमलेस का मतलब होता है लक्ष्यहीन और कॉम्प्लेक्स मतलब होता है जटिल, ठीक है, और कंफ्यूजिंग मतलब होता है उलझन वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं, इधर आ जाते हैं हम लोग यहाँ पर, वो ठीक रहेगा। अगला सवाल है the given sentence contains a grammatical error, identify the segment that contains the error, ठीक है। ये सेंटेंस जो दिया गया इसमें आपका ग्रामेटिकल एरर है, तो आपको वो सेगमेंट चुन के निकालना है जिसमें एरर आपको नजर आएगा। देखिए इसमें क्या लिखा है कि how many does the cricket bat cost. ध्यान दीजिए how many, ठीक है, how many लिखा है। तो ध्यान देने की बात यह है कि कॉस्ट एक अनकाउंटेबल नाउन है, जिसके लिए मैनी का प्रयोग ना करके मच का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर how much होता है, क्या होता है, how much, ठीक है, how many का प्रयोग नहीं होता, यानी option C is the right answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Select the most appropriate synonym of the given word. Calm, C A L M, calm. Calm का मतलब होता है क्या? काम का मतलब शांत, तो इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो आ जाएगा आपका सी, ऑप्शन सी, क्वाइट, ठीक है। और कुछ है जैसे आपका सेरेनी, पीसफुल, ठीक है, ट्रांक्विल, ट्रांक्विल का स्पेलिंग हो जाएगा आपका T R A N Q U I L, ठीक है, ट्रांक्विल। चलिए, और इसमें आप देख सकते हैं डिस्टर्ब मतलब होता है बेचैन, ठीक है, क्लेम मतलब होता है आपका दावा करना, और एक्साइटेड मतलब रोमांचित, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है select the most appropriate option to substitute the underline segment in the given sentence, ठीक है, आपको उचित ऑप्शन चुनना है, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ पर क्या कह रहा है कि select the most appropriate option, आपको उचित ऑप्शन चुनना है to substitute the underline segment in the given sentence, ठीक है। तो यहाँ पर जो अंडरलाइन सेगमेंट है इस जगह पर क्या लगेगा ये आपको चुन के लगाना है। लिखा I have online science classes for Wednesdays. ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए आपको, I have online science classes for Wednesdays, ये सही है या गलत है? फॉर वेडनेसडे सही है या गलत है ये बताइए। देखिए दिन के पहले प्रीपोजिशन ऑन का प्रयोग होता है, ठीक है ना, एक तो ऑन का प्रयोग होता है, ठीक है, याद रखिए दिन के पहले प्रीपोजिशन ऑन का प्रयोग होता है और फॉर का नहीं। जैसे he reached here on Wednesday, तो यहाँ पर क्या लग जाएगा, ऑन वेडनेसडे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Select the correctly spelled word, यानी सही स्पेलिंग किया हुआ वर्ड आपको ढूंढ के निकालना। देखिए इसमें स्पेलिंग किसका सही है, इसमें स्पेलिंग जो है वो ऑप्शन बी का सही है, सफिशिएंट मतलब पर्याप्त, और ये तीनों गलत है, ठीक है। चलिए सात नंबर है कि select the most appropriate word to fill in the blank, यानी आपको उचित वर्ड खाली स्थान से खाली स्थान पर भरना है ऑप्शन से चुन के। तो टू प्रैक्टाइज होगा, टू प्रैक्टाइज होगा I usually wake up when the sun, क्या होगा? देखिए आप योगा करते हैं तो सुबह करते हैं, तो जब सूरज उगेगा तभी ना वो योग, योगा कीजिए, यही इसका कहने का मतलब है, ठीक है ना। तो योगा का अभ्यास सुबह ही होता है, खासकर सूर्योदय के पश्चात। तो इसके अलावा यह भी कहा जा सकता है कि वेकअप का संबंध सूर्योदय यानी सनराइज से है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन डी इसका हो जाएगा।
चलिए अगला है select the most appropriate antonym of the given word, यानी आपको उल्टे शब्द बताना है। जैसे कन्फर्म, कन्फर्म मतलब क्या होता है? कन्फर्म मतलब होता है पुष्टि करना, तो इसका एंटोनिम्स जो हो जाएगा वो हो जाएगा डिनाई, ठीक है, डिसअलाउ, डिसअप्रूव, रिजेक्ट, डिसप्रूव, ठीक है। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? Reject, option C. चलिए नौ नंबर है select the most appropriate word that means the same as the group of words given. आपको ये जो है, ठीक है ना, मीनिंग निकालना ग्रुप ऑफ वर्ड्स का मीनिंग निकालना एक वर्ड में चुन के। तो लिखा the point at which the earth and the sky appear to meet, यानी वैसे बिंदु जिस पर सूर्य और आकाश मिला हुआ प्रतीत होता है। तो देखिए इस तरह जो होता है जहाँ दिखाई देता है उसको हॉरिजन बोलते हैं, ऑप्शन सी। वह रेखा जहाँ पृथ्वी और आकाश मिलते प्रतीत होते हैं उसको हॉरिजन बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate word to fill in the blank, यानी आपको उचित वर्ड खाली स्थान भरने के लिए चुनना है। To an ordinary person one kind of oil is as important as. देखिए वन काइंड और अनदर, इसमें क्या हो जाएगा? वन काइंड और अनदर, ठीक है, इसमें अनदर हो जाएगा। इसमें क्यों वन काइंड और अनदर जो है ये इसका सही पेयर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें आपका मीनिंग बताना है ग्रुप ऑफ वर्ड का, ठीक है, आप देख सकते हैं। Select the most appropriate word that means the same as the group of words given, ठीक है। तो क्या लिखा, the application of scientific knowledge for practical purposes. इसमें application of scientific knowledge for practical purposes क्या हो जाएगा? देखिए सही उत्तर है आपका टेक्नोलॉजी, ठीक है, प्रौद्योगिकी। और इंजीनियरिंग मतलब होता है अभियांत्रिकी, और डिस्कवरी मतलब खोज। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा है select the correctly spelled word, यानी आपको सही स्पेलिंग किया हुआ वर्ड चुनना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? देखिए इसमें जो हो जाएगा आपका हो जाएगा ऑप्शन बी डिफरेंस। डिफरेंस का मतलब होता है अंतर, ठीक है, सही लिखा गया। डिफरेंस के अलावा से शब्द आपका इनकरेक्टली है सब। चलिए select the most appropriate option to substitute the underline segment in the given sentence. If there is no need to substitute it, select no substitution required. यानी नो सब्स्टिट्यूशन वाला सवाल है कि अगर आपका अंडरलाइन सेगमेंट पर ये ऑप्शन जो दिया गया इसमें से कुछ आप लगा सकते हैं तो लगाइए, अगर नहीं तो नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड में मार दीजिए आंसर। लिखा the detail of the menu for today's party has been worked out. ध्यान दीजिए, तो दिया गया वाक्य नाउन प्लस प्रीपोजिशन, ठीक है, noun plus preposition plus noun का ही विस्तार है। ऐसे स्ट्रक्चर में वर्ब का प्रयोग जो होगा पहला नाउन के अनुसार होगा, ठीक है। और इस वाक्य में पहला नाउन जो है आपका डिटेल्स है, क्या है, डिटेल्स है। और याद रखिएगा प्लूरल है जिसके लिए प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करना चाहिए, तो इसमें have been का प्रयोग होगा। Select the most appropriate meaning of the given idiom और फ्रेज। इसका ये जो इडियम या फ्रेज दिया गया इसका सही मीनिंग आपको बताना है, ठीक है। गो ऑफ, गो ऑफ मतलब होता है कार्य करना बंद कर देना, ठीक है, यानी टू स्टॉप वर्किंग। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा आपका स्टॉप वर्किंग, ऑप्शन सी। चलिए पंद्रह नंबर सवाल, select the most appropriate antonym of the given word. End का एंटोनिम क्या होगा, एंड का, देखिए एंड मतलब क्या होता है, समाप्त होना, ठीक है, या बंद होना। तो इसका जो हो जाएगा एंटोनिम वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी स्टार्ट। एंड का एंटोनिम आपका बिगिन भी होता है, ठीक है, रिज्यूम भी होता है और कमेंट्स भी होता है। चलिए सोलह नंबर सवाल, the given sentence contains a grammatical error. इसमें कुछ ग्रामेटिकल एरर है उसको आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। लिखा Smita was offered the job although having no qualification, यानी एल्दो एक कंजक्शन है। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं एल्दो जो है, एक मिनट इसको मिटा देता हूँ, एल्दो एक कंजक्शन है, ठीक है, वाक्य में जिसके साथ एक क्लज आना चाहिए, ठीक है। तो वाक्य में अल्दो के बाद कोई क्लज नहीं है, अच्छा होगा अल्दो को डिस्पाइट में बदल दिया जाए, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका option D, although having. Select the most appropriate word to fill in the blank, यानी आपको खाली स्थान भरना है। I dash the film we saw yesterday, haven't like या वाजेंट लाइक या डिडंट लाइक या डजेंट लाइक। देखिए यहाँ यस्टरडे है तो हैवेंट लाइक तो होगा नहीं, वाजेंट लाइक होगा नहीं, डजेंट लाइक होगा नहीं, हो जाएगा डिडंट लाइक। चलिए आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate meaning of the given idiom या फ्रेज। ब्रेक इन का मीनिंग बताना है आपको, उचित मीनिंग। तो देखिए ब्रेक इन का उचित मीनिंग जो हो जाएगा वो क्या होगा, तो ब्रेक इन का उचित मीनिंग होता है किसी घर में अवैध रूप से प्रवेश करना, ठीक है। तो इसमें जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन यानी एंटर ए बिल्डिंग इलीगली, ठीक है ये। चलिए इसमें जो है लिखा है select the most appropriate option to substitute the underline segment in the given sentence. चलिए क्या हो जाएगा, if the town had been built at a lower altitude it will be a lot warmer. देखिए क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है, एक मिनट इसको थोड़ा सा इधर कर देता हाँ, ये कह रहा है कि वाक्य जो कंडीशनल है, तो कंडीशनल वाक्य में जब कोई क्लज में if plus subject plus had का प्रयोग हो तो दूसरे क्लज में सब्जेक्ट के साथ वुड हैव होना चाहिए, तो ऐसा वाक्य अनफुलफिल्ड डिजायर को बताता है, तो इसमें वुड हैव का प्रयोग होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये वाला select the most appropriate word to fill in the blank, यानी खाली स्थान को भरने के लिए उचित शब्द ढूंढना है। There dash a big park in the front of और वेयर होगा कि इज होगा। तो देखिए देयर के साथ प्रयोग होने वाला हेल्पिंग वर्ब नाउन पर निर्भर करता है। प्रश्न में नाउन जो है सिंगुलर है, ठीक है, इसलिए इज का प्रयोग होना चाहिए ऑप्शन ए का। तो चलिए आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा।